श्री गनेशाय नमहा नमशकार दोस्तों ये राशी फल चंद्र राशी पर आधारित है चंद्रमा मन का कारक है हमारे मन पर जो भी उधार चड़ाव आते है वो चंद्रमा की स्तिधी लेकर आती है और इस वज़े से चंद्रमा की पोजिशन हमारे रोज की जीवन को बहुत ज चाया बुरा जाता है तो आईए जानते है इस दिन चंद्रमा आपके लिए किस तरह के परिणाम ला रहे हैं दोस्तों आज का दिन आपके लिए बहुत बढ़िया रहेगा आज चंद्र आपकी कुंडली में पहले स्थान में रहेंगे बिजनेस और प्रोपेशन के लिए आज प्रसनता और उत्सा से भरे रहोगे बहुत ज्यादा एनरजेटिक रहोगे साथ में सक्सेस भी मिलती दिकाई दे रही है ये समय सेलिब्रेट करने का रहेगा आपके परिवार के साथ आज आप अच्छा समय बिता सकते हैं परिवार के साथ कही वेकेशन पर जा सकते हैं परिवार में शांती, खुशाली और आनन से भरा माहो रहेगा ये समय किसी चीज की खरिदारी करने के लिए भी काफी अच्छा है अगर परसनल लाइप की बात करें लव लाइप के बात करें तो लव लाइप के लिए भी ये दिन अच्छा है ये दिन आपके संबंदों को अगले स्तर पर पहुचाने के लिए बिल्कुल सही रहेगा, अगर आप सिंगल है तो किसी के साथ सम्मन जोड सकते है और अगर आप पहले से ही किसी से जुड़े हुए है तो शादी के लिए प्रस्ताव रख सकते है, इस वक्त कोई नया व्यक्ति आपके जीवन में आने की सं अंभावना भी बनी हुई है, किसी भी जोडिदार का चैन करते वक्त ततारिक आकर्शन पर ना जाए, बलकि ये जानने की कोशिश करे कि क्या वह व्यक्ति आपके भविश्य के लिए अनुकुल है, स्टुड़न्स के लिए भी ये समय शुब रहेगा, पढ़ाई में कॉंस स्वास्ति की बात करते हैं, सेहत की बात करते हैं, तो स्वास्ति के लिए भी समय अनुकुल है, तो दोस्तो खान पान अच्छा रखे, सुबे का ठहलना जारी रखे, इस दिन आरेंज रंका इस्तिमाल करना आपके लिए अच्छा रहेगा, और नो अंक इस दिन आपके में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशी फल को एक मार्गदर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा